My destiny wrote on fourteenth April eighteen ninety-one.
बाबा साहब पैदा हुए इसलिए मैं आज जज बना।
Baba Saheb Doctor Bhimrao Ambedkar taken birth in this very state, Madhya Bharat, Mahu. That's why I'm there.
अंबेडकरवादी जज ने किया बाबा साहब को याद। चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को बाबा साहेब पैदा हुए थे, तभी मेरी तकदीर लिख दी गई थी कि मैं मध्य प्रदेश हाईकोर्ट का जज बनूंगा। ये बात कही है MP हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस सुरेश कुमार कैत ने।
As you know, from the last two and a half months, there was some confusion going on who will come Chief Justice of this court. But I remind you, my destiny wrote on fourteenth April eighteen ninety-one, when Bhimrao, now Baba Saheb Doctor Bhimrao Ambedkar, taken birth in this very state, Madhya Bharat, Mahu. That's why I'm there.
Delhi high court के सीनियर न्यायाधीश जस्टिस सुरेश कुमार कैत ने बुधवार को मध्य प्रदेश के अट्ठाईसवें चीफ जस्टिस की शपथ ली। राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने राजभवन में उन्हें शपथ दिलाई। शपथ लेने के बाद सुरेश कुमार कैत ने बाबा साहब को याद किया और ऐसी बात कह दी जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि महामानव बाबा साहब की बदौलत कैसे आज करोड़ों दलितों का भविष्य बदल रहा है।
As you know, from the last two and a half months, there was some confusion going on who will come Chief Justice of this court. But I remind you, my destiny wrote on fourteenth April eighteen ninety-one, when Bhimrao, now Baba Saheb Doctor Bhimrao Ambedkar, taken birth in this very state, Madhya Bharat, Mahu. That's why I'm there.
इससे पहले ग्यारह जुलाई को सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम ने पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट के न्यायमूर्ति जी एस संधावालिया को मध्य प्रदेश हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश बनाने की सिफारिश की थी, लेकिन उस आदेश को संशोधित करते हुए बाद में जस्टिस कैत का नाम मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के लिए सिफारिश किया गया। न्यायमूर्ति कैत अनुसूचित जाति से आते हैं। आइए जानते हैं कौन है जस्टिस सुरेश कुमार कैत।
Justice सुरेश कुमार कैत का जन्म चौबीस मई उन्नीस सौ तिरसठ को हरियाणा के कैथल जिले के काकोद गांव में हुआ था। उन्होंने यूनिवर्सिटी कॉलेज कुरुक्षेत्र से मानविकी में स्नातक किया। ग्रेजुएशन के दौरान वो एन एस एस में यूनिट लीडर बने थे। इसके अलावा वे छात्र संघ के संयुक्त सचिव भी रहे। उन्नीस सौ नवासी में उन्होंने वकील के तौर पर पंजीकृत कराया। इसके बाद साल दो हज़ार चार में केंद्र सरकार के स्थायी वकील के रूप में नियुक्त किया गया। वे यू पी एस सी और रेलवे के पैनल वकील रह चुके हैं। दो हज़ार आठ में Delhi High Court में अतिरिक्त जज के रूप में नियुक्ति के बाद दो हज़ार तेरह में प्रमोशन पाकर वो परमानेंट जज बने। Justice सुरेश कुमार कैत दिल्ली के जामिया हिंसा और नागरिकता संशोधन अधिनियम के खिलाफ विरोध जैसे कई महत्वपूर्ण मामलों की सुनवाई कर चुके हैं। देश को बेहतर बनाने के लिए जरूरी है कि न्यायपालिका में सभी जातियों की भागीदारी हो। अच्छी बात है कि MP हाईकोर्ट में दलित समाज से आने वाले जज को चीफ जस्टिस बनाया गया है और इससे भी अच्छी बात यह है कि चीफ जस्टिस बनने वाले सुरेश कुमार कैत को परम पूज्य बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का योगदान याद है। इस बारे में आप क्या कहना चाहते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। आपसे अपील है वीडियो को शेयर करें और the news beak को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो के अंत में आपसे एक छोटी सी अपील।
साथियों, अगर आपको the news beak का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यूं ही अम्बेडकरवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें। आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस क्यू आर कोड को स्कैन करें और news beak foundation के खाते में अपनी दान की राशि भेजें। क्यू आर कोड के अलावा आप यू पी आई के जरिए भी मदद कर सकते हैं। आप हमारी U P I I D newsbeak at the rate Yes Bank पर भी मदद भेज सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं। खाते का नाम है news beak foundation, account number है zero two three five double eight seven double zero double zero zero six four zero. I F S C code है yes B double zero double zero two three five. Bank का नाम Yes Bank है और ब्रांच है नेहरू पैलेस दिल्ली। आप डोनेशन के एवज में इनकम टैक्स में भी छूट पा सकते हैं। डोनेशन की रसीद पाने के लिए ट्रांजैक्शन का स्क्रीनशॉट हमें भेजें। टाइप करें डोनेशन स्पेस आपका नाम और हमें eight five nine five seven nine four two two four पर व्हाट्सएप करें।